मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो मुझे तुम कभी भी भूला ना सकोगे न जाने मुझे क्यूं ये की हो चला है मेरे प्यार को तुम मिटाना सकोगे मुझे तुम नजर से हमें ये कहना चाहिए कि रेखा सूपरस्टार आप खुद ऐसा मैसूस करती हैं आप कॉंशिस हैं इस बात की कि आप एक सूपरस्टार है '. मैं इस बात से काफे कौंशिस हूं कि आप लोग समझते हां कि मैं सुपस्टार हूँ . मैं यही समझती हूं कि मैं एक आर्टिस्ट हूं." लेकिन इन सुपसटार बनने के लिए आपकी मनजिल आपका रास्ता बन्जिल तक पहुँचने के लिए हलत भी है उ। आपको कफी सालों के बाद मुझे लगा किस नॉट जिस्ट सार बना ही सिर्फ और आटिस भी अपना चीए लेकिन आपके पिता भी साओत हींडिया के बहुत जानेमाने एक्टर्स थे आपकी माता भी अक्ट्रिस ती आपको उन्होंने कोई ट्रेनिंग दी, कोई एंकरेज किया एक्टिंग के लिए? नहीं ममी नहीं काफी, बलकि उन्होंने, मैं नहीं चाहती थी कि मैं कभी एक्टिस बनाओ, आप किसी भी एक्टर को पूछेंगे, आम तो पे वो लोग यही कहते है कि मेरा बच्पन से ही शौट था, फिल्म एक्टर बनने का, और in my case ऐसा नहीं है, मैं कभी नहीं चाहती थी क मैं एक्टरिस बनाओ, मुझे तो मार मार के बना रहेगा, तो आपने शुरू में क्या को साओ्थ इंडियन फिल्मों में एक्टिंग की? जी हाँ, मैं चाइल्ड आर्टिस थी, तीन साल के उमर से मैं काम कर रही है, फिर बंबाई कब आई? बंबाई जब मैं 13 साल की थी, फ किसी ने का की, साओ्ज इंड लड़की हे, ठोडी बत हं लडेती है, ठोडी भथ हंदी बोल लेती है, फिल्क मेरा से तो हमझने का वैं काम करने है, तो मैं यह एक्टिंग की रहे हैं, देख थे पुछ ने लगे की, आपको हंदी हाती है? तो मैंने का, नो, अपको हंदी हम् काम करना ही था लेकिन आपके समझते हैं कुछ आपके माता-पिता का उन पे असर था कि वो बहुत बड़े एक्टर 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 तो नहीं इस बहुत वो चाहती थी कि मैं फिल्म में काम करो फिर पहली फिल्म के बाद आपका शौक और बढ़ा बिलकुल भी नहीं बिलकु अचाहने लगा पिर आपका रवया कब बदला कब आपने सोचा कि नहीं आप सिरिसली काम करना चाहिए 74, 75 में हाला कि मैं फिर्स फिल्म सावन भादों वस बिग हिट और सब लोग यही कह रहे थे कि शीज़ वर्नाइट स्टार और मुझे तो हाँ यह था कि बस मेरे क्लासमेट्स वर्स्टिल इस्पूल वो लोग देखेंगे और बिलकुल नहीं सीखेंगे और बिलकुल नहीं स आगी मतलब थोड़ी बहुती है तो जह फिल्मों के बाद से अब तक कुछ यादार कितनी फिल्मों में हिरो थे ना चुकी यहीं 없이 से ली के अब तक अब टक यह सिल्सला को नहीं वा अभी जारी है अभी तो शुरू हूआ है आपके जो श्रोता हैं, जो दर्शक हैं, वो आपके डांस को भी बहुत पसंद करते हैं. आपने डांस कहा ने से सीका? आप यकिन हैं करेंगे लेकिन मैंने कभी डांस सी खाई नहीं, कभी नहीं सीखा, मेरे हमारे यहाँ, हमारे फैमली में यही है कि बच्छपन से सभी डांस करते हैं, मैं मादर, माई सिस्टर्स, और प्रोफेशनली अगर आप देखा जाए तो, हाँ, जबर दसी हम लोगों को ममी ने भीजा था, जरूर, बट मैंने कभी ठीक से ध्यान से सीखा नहीं, अब मुझे लगता है कि, I wish, मैं प्रोफेशनली ट्रेनिंग लेती तो, लेकिन फिल्मों में तो हमने आपके बहुत अच्छे अच्छे डांस देखे हैं, जी, बट मेरे खायल से, इस नाट डांस, मुझे यह लगता है कि, it's your feeling, अंदर से जो आप फिल करते हैं, उसको आप, if you feel it with your soul, you know, तो वो अंग-ंग में आ जाता है, it's your grace what you have, and I think हमारे फैमिल में सभी graceful है, चार सो फिल्मों में आप काम कर चुकी हैं, जी, आप को कुछ अपनी पसंदीदा फिल्मे याद हैं, जो आप को पसंद आई हूँ, छे, साथ साल तक तो मुझे अपनी कोई भी फिल्म पसंद नहीं थी, लेकिन 75 के बाद, घर मेरी एक फिल्म बनी थी, जिस फिल्म में मुझे, पहली बार मुझे लगा कि, मुझे एक आक्टिंग में इंटरस लेना चाहिए, and मैंने जब वो फिल् पूरी फिल्म तो आज तक I didn't like any of my films, but एक एक सीन वो जो रेप सीन के, आपने देखी हूँ फिल्म? जी हाँ, घर, तो that रेप सीन मैंने जो किया, मुझे लगा कि हाँ, this is काफी रियलिस्टिक, और उस फिल्म से मुझे लगा कि थोड़ा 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 इंटरस, I must take interest in acting. उम्राओ जान में आपका रोल बहुत सरहा गया, जो बिलकुल खास लखनाओ का रोल था, आपने वो सब तहजीब, उसकी जलक कैसे दी, किसी से खास कोई ट्रेनिंग ली? जी नहीं, बिलकुल नहीं, I know it's very difficult to believe, but मैंने कभी मुझे एक शब उर्दु का, I can't speak, I've never learnt the language, अभी की कामे काफी, you know, I know it's, I shouldn't be saying this, but I want you to know it's true, and उम्राओ जान में तो मुझे कुछ ऐसी खास बात लगी नहीं कि, you know, national award वाली बात, कम से कम, I think I didn't deserve it, but उसमे एक अच्छी बात कया थी, कि मैंने, जैसे कि मैं किसी और से भी कह रही थी कान, कि उस फर्म का कुछ माहौल कि कुछ बन गी, you know, it was just had to happen, और उस वक्त, कुछ ऐसी फेस में मैं गुस, ऐसी मरहलों से में गुसर रही थी, कि वो बात शकल पे आगी, बाकि अगर आप कहें कि कुछ फंटास्टिक परफॉर्मेंस की बात अगर आप करें, तो मुझे तो बिलकु भी नहीं लगा कि कुछ खास परफॉर्मेंस, खेर ये तो आपका ख्याल है, लेकिन, मैं सच्छी कह रही हूं, फेस, किसे ने मुझ से कहा कि, you know, your performance was very restrained, कि आप एतनी एक रिस्ट्रेंड परफॉर्मेंस दी आपने, असल में बात यहू थी, कि my face is so blank, that you cannot see what I feel inside my heart, लेके उम्राओ जान की बात हो रही है, इसलिए मैं कह सकता हूं, आपकी जर्रा नवाजी है, वरना वो तो आप अपने दर्शकों से पूछे कि आपने कैसा रोल किया, यही तो मैं कह रही हूं, लोगों को यह लगता है, कि बड़ी एक restrained performance हुई है, बर मुझे तो बिलकल भी नहीं लगता है, अच्छा, अब बारा सालों में तकरीबन आपने चार सो फिल्मों में काम किया, जी नहीं, तीन साल की उमर से, कुल मिलाके आपने, कुल मिलाके चार सो फिल्मों में काम किया, और अभी शार सो फिल्मों में हम आपको और भी देखेंगे, लेकिन आपने भी गौसिप की बात की थी, खा आपके गॉसिप हमें ज्यादा पढ़ने को मिलते हैं, अब हम यह नहीं कह सकते हैं, वह उनमें क्या सचाई है, क्या जूट है, लेकिन आप जब खुद पढ़ती हैं वह अब गॉसिप अपने बारे में, तो आपको कैसा लगता है? चुरू शुरू में तो समझ में नहीं आया, लोग बोलते हो थे हैं, इसको कहते हैं, हिंदी बगाथा की, लेकिन मुझे कुछ ज्यादा फर्क नहीं पडाइई. बाद में जब, शुरू शुरू म मतलब 69 में मैं बंबय हाई, तब 69 से 74 तक मुझे कुछ खास फर्क नहीं पड और मैं जो कहूं उसका कुछ उल्टाई पट्टी बना कि कुछ अपना मिर्च मसाला मिला कर कि वो दिर रिजाल कुछ ज्यादा ही फ्रैंक एक पिक्चर उन्हें पेंट किया जो मैं बिल्कुल भी नहीं हूँ तो 75-76 के बाद मैंने सोचा कि इन लोग उनसे बात ही नहीं करना चाहिए फजूल है जो हम कहें वो तो लिखते ही नहीं तो मैं बिल्कुल बात करना मैंने बंद कर दिया इस्पेशली गॉसिफिल मैगजिन से उससे पहले क्या है जैसे मैं हूँ चुलवली जैसे मैं थी अब कुछ जादा अब तो मैं नीद में हूँ इसलिए थोड़ी कम जी मतलब यह सिर्फ आज की बात है जी है सिर्फ आज की बात है हम रेली टोटली मैं मुझे पता ने कि मैं क्या बात करूंगी इसमें आख ऐसी बंद रही है ने आप बहुत अच्छी बात कर रही है जी अच्छे चलो ठीक है तो इन गॉसिप का कोई खास असर नी होता है जैसे मैं आप से कह रहे थी कि पहले तो मैं बात करती थी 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 तो मुझे तो फरक ही ने पड़ता था कि आप गॉसिप में मैं जॉनलिस्ट है मुझे तो आप एक इंसान है सबस्कर में करदो थी थी हृत खाली बात कर ते थी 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 बहात खुली बात करते थी थी कोए तो टो करदो रहे है जालक करते थी को घू Layee do एक फो तो मुझे तो लिगता था गॉप एक टेक है जा needle्तिक है तो मुझे डेशंट वर खिक है आप एक बиновamen ब्रस्ट है एक फिल्मागजीन ने तो इतना जादा किया कि इसाट एड़ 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 बंबाई का एक लैंगविज में एक है वर्ड जिसका नाम है जिसको कहते हैं बंदास पता ने आपने सुनाई कि ने बंदास मतलब बंदास, लापरवाहिसरा, and she doesn't care. बुहिमीन पता रभी इस्जराओ एड़ एक लिर्टनए लाड़ एक। लापनिता है, she doesn't care, she doesn't care for anything. care रहा है, care है, I don't be like. लागि मैं बहुत traditional, बहुत old fashioned, and a lot of God fearing. जो ऐसे लगा ही निए मैं पढ़कर के मैंने का कि ये किसकी बात कर रहे हैं भाई ये तो मैं हुई ही नहीं पता नहीं किसकी बात कर रहे हूं। मुझे बहुत गुसा है। खसे स्यादा मुझे बहुता है। और जब मुझे बहुत बुरा लगता है बुरी लगती कोई बात तो मैं चुफ हो जाती हूं। आस एक्साक्टी वड़ा चुफ होगी। वापेस आप आपकी फिल्मों की तरफ हर प्रिड्यू sopr डाइक्टде जाहता है के रेखा फिल्म की हीरूई हो। आप इतनी ज्यादा फिल्मों के काम करती हैं। आपको वक्त कहां से मिलता है कि आप स्क्रिप्ट देखें और फिर ये तै करें कि आपने काम करना है जा नहीं करना मुझे कुछ आदत सी हो गई शुरू से जैसे पहले तो मैं स्क्रिप्ट पढ़ती नहीं थी जो भी है ममी या समबडी स्टु अप्रूव फिट बर जब से मैं स्क्रिप्ट पढ़ने लगी हूं मैं हर चीज़ बहुत जल्दी डिसाड कर लेती हूं आपकोड़े कंप्यूटर अब तो आपको इस बात का है कि आप सूपरस्टार हैं और लाखों करोड़ों बलके आपके फैंस भी हैं ना सिर्फ हिंदोस्तान में बलके दुनिया भर में लेकिन आप फ्यूचर का भविश्यका कभी सोचती हैं कि आप शायद इतने सालों में हीरो ना रहें फिर भी आप अब आप एक्टिंग जारी रखेंगी? अब जारी ना सिर्फ के बारे में आज के बारे में सोचती हैं कि क्या होगा? इंदस्तान में आज कल दो तरह की फिल्म हैं बनने एक जिसे कहते हैं आठ फिल्म और एक चालू फिल्म आप आर्ट फिल्मों में भी काम कर चुकी हैं? बहुत सारे हैं कुछ याद है आपको कौन सी थी? बहुत सारे हैं विजयता कल यूग अभी हले में एक फिल्म में काम किया मुसाफर नसीर उतिन शाह के साथ आर्ट फिल्म किसको कहते हैं? मुझे तो लगता ही निए आठ फिल्म, आठ फिल्म आच फिल्म इस लोर बजच फिल्म, गज çık i shore, आज अर्ब जने मिल्म आण फिल्म आपका को फिल्म आख दिर्ट इॉर्ट रैक्टर याप्र जिए पूच़ आखिए हैं पूछादा सबlles में फेवरिट तो मैं एड्मार करती हूं काफी दिरेक्टर को, राज कपूर को मैं बहुत एड्मार करती हूं I think he's one of our best directors मैं खास्तर से इसलिए राज जी का नाम ले रहे हूं because औरतों के लिए, फिल्म हिरोइन्स के लिए, he's the best director he's very good, I would love to work with him जब आप किसी फिल्म में काम करने के लिए तैयार होती है अच्छा आपने नोटिस के, sorry to interrupt, कि आप हिंदी में सवाल पूछे जा रहे हैं और मैं बार बार इंग्लिश में जाँ नहीं कोई नहीं, कोई खर्ज नहीं मेरे खाल में ये, तो अब हमारी एक तरह से दूसरी जबान मिली-जुली बन ही चुकी है अच्छी बात नहीं है, हिंदी अगर बोले तो सिर्फ हिंदी, शुद हिंदी बने चाहिए अच्छा ये बात नहीं करूंगी, क्योंकि हीरो ये है ये नहीं, ऐसा तो कभी नहीं हुआ है ये जरू का है कि इस रोल के लिए ये परिटिकलर आर्टिस्ट शूट नहीं करते हैं ये जरू का है सुझेशन जरूर दी है लेकिन मैंने ये कभी नहीं कहा कि अच्छा अगर ये ये हिरो है ये हमने काम करेंगे क्योंकि मेरे साथ मेरा किसे ऐसे हिरो या किसे आर्टिस्स के साथ ऐसी रैपो बैड रैपो हैं नहीं है सब के साथ मेरा अच्छा रैपो है कोई खास हिरो जिससे आपका बहुत अच्छा बहुत अच्छा मेरे तो सबसे अच्छा तो मेरा रंधीर कपूर के साथ है अनफॉर्चनेटली अब मेरे कोई फिल्म नहीं है उनके साथ अमिताब के साथ आपने बहुत से फिल्मों में काम किया जी अच्छा ये तो फिल्मों की बात हुई अब ये बताईए आपने एक कोई टेप बनाया है कोई आडियो टेप वो क्या है जरा उसके बारे में खुद बताईए पचास करोड़ बार बचा दो किया यहां किसी को नहीं मालूँ मुझे नहीं मालूँ इसके मुझे जरूर बताईए मैंने कुछ तीन साल पहले एक्सराइज योगा करना शुरू किया उससे पहले मैं कभी योगा करती नहीं थी किसी किसम के एक्सराइज नहीं करती थी फिर मैंने सोचा कि I like what I did काफी मुझे फर्ग बढ़ा योगा करने से उस वक्त मैं कम फिल्मों में काम कर रहे थी और मैं सोच रहे थी कि मैं फिल्मों में काम करूँ कि नहीं करूँ मेर पास बहुत बख्त मतलब free time I had and then रमा बंस मिसे सायस जोहर आप सुचे कि मैंने सुचे कि नहीं she's very good at yoga तो उन से मेरी मुलाकात हुई उन दिनों में और नहीं कहा कि why don't you come to the glasses सी रॉक में वो सिखा रही थी hotel में तो मेरे घर की काफी खरीब है तो मैंने का ठीक है जा के ऐसी देख लेते हैं तो एक हफते में मुझे इतना फर्क पड़ा बहुत मुझे अच्छा लगा तो तो कहने लगे कि अगर आपको इतना अच्छा लग रहा तो वारंट यू कम आट यू बिग एफिन फिन स्टार और वारंट यू कम आट विए टेप तो वो टेप काफी पॉपलर भी होगा और अच्छा आपफी देटी अब यह श्यू के लगे श्यू आपकी तेपने अच्छा रहेगा यहां लेकिन योगा के साथ है कि इस नौर बोबाल, अबरल जाते हैँ तो चोपल चली जाते हैं आप एक आसन में चले जाते हैं और फिर उस में एक मिर्ट तो अब दूद कोई बात नहीं कर सोच रही हूं, यूगा कर नहीं दो कोई है। तो आप खुद रेगूलर्य योगा करती है। तो यह कहना से होगा कह आपकी खुबसूरती और इतने स्लिम रहने कराज योगा है। स्लिम तो मैं अभी कहीं से नहीं हूँ, थोड़ी बात में मोटी हो गई हूँ, क्योंकि अभी हम लोगे अमेरिका का ट्रिप किया है, लेकिन हाँ, उसे काफिक भरग बढ़ा मुझे। अच्छा, और इसके इलावा, फिल्मी दुनिया के इलावा और योगा के लवाब के और किया शॉक है, वक्त मिलता है आपको पहले तो यह कुछ और जा बाताईए हमें, मुझे पेंटिंग का बाध्जग का बाध्जा का शॉक है, और गार्डनिंग का शॉक है, बहुँ सार यह तो सब जानते हैं and I like looking at pretty faces or hairstyles का शौक है everything beautiful जो भी खुबसरोत चीज है जैसे flower arrangement anything you just name it वो सब कुछ करना चाहती हूं of course सब से ज़्याद है मैं फिल्म बनाना चाहती हूं आप बनाना चाहती है एक सवाल मैं आपके फैन्स आपके तर्शकों की तरफ से पूछने की जुर्ड़त कर रहा हूं जी बहुत से लोग यह कहते हैं कि अब रेखा को भी चाहिए अपनी अपनी राए देने का सब को हक है आपको सेटल हो जाएं शादी करें आपका उस तरफ और भी कोई भी बहुत से लोगं बहुत से राए देते हैं बेकिन हम जो चाते हैं वो हम करेंगे यह राए सुनते हैं लेकिन अल्टिमτιली तो हम वोही करते हैं जो हम जाते हैं और इस वक्त हम शादी करना नहीं चाहते हैं नहीं आप पहले वो सवाल करे thicken तो하신 है करूं गे, लेकिन अभी अभी मैं समझझे हो की what acting is all about and मुझे बहुत अच्छा लगता है. Acting is the real thing in my life not the only truth thing in my life. मैं बहुत enjoy कर रही है इस वाक्त. मैं एक, दो साल, तो मैं आंग बंद कर के acting करूंगी. आंग बंद कर के मतलब ये नहीं की ला परवाई से, मतलब बिलकुल जरूरी करोंगे उसके बाद मैं चाती हूँ कि मैं फिल्म में काम करो और उसके साथ साथ डिरेक्शन करो उसके साथ साथ म्यूजिक डिरेक्शन करो उसके साथ साथ डान्स डिरेक्शन करो हर चीज़ करो आच्छा, एक आपसे मैं और तर्खास करने चाहता हूँ, आप अभी हाल ही में एक लंबा चोड़ा अमरीका से टूर करके आई हैं कॉंसर्ट का, इसमें आपने कुछ टांस भी दिखाए, कुछ काने भी गाए, जाहिर आप अभी एरपोर्ट से आई हैं, मैं डांस के लिए त जी, कौन से गान अगो, जो आपको पसंद, गजल पसंद करते हैं, मेढ थे तर्खास का अभी आप्षाय, मैं तुम नजर से, गिरातो रहे हो मुझे तूम कभी भी भूला ना सकोगे नजाने मुझे क्यूं ये की हो चला है मेरे प्यार को तुम मिटाना सकोगे मुझे तुम नजर से बहुत खूब रेखा जी बहुत अच्छा आपने गाया ने ने इससे अच्छा मागाती हूं लेकिन इस वक्त बहुत बहुत शुक्रे आपका स्टूडियो में आने के लिए